Hello everyone, welcome to Magnet Brains. मैं हूं अदिति शाह और आज के लेक्चर में हम स्टार्ट कर रहे हैं class 12th accounts का Chapter 9, जिसका नाम है Accounting for Share Capital या इशू ऑफ शेयर्स भी बोल सकते हो आप, ठीक है। तो इस चैप्टर का आप सबको बड़ी बेसब्री से इंतज़ार था और आज आपका इंतज़ार हो रहा है ख़त्म। लेकिन मैं आपको ये बताना चाहती हूँ कि इस चैप्टर का वेटेज एग्जाम में बहुत ज़्यादा है, ठीक है। काफ़ी ज़्यादा मार्क्स का आने वाला है ये चैप्टर। हम लोग जो भी मार्किंग स्कीम थी वो डिस्कस कर चुके थे ऑलरेडी, ठीक। तो ये जो चैप्टर है इस पे आपको बहुत अच्छे से फोकस करना है, बिल्कुल भी डिफिकल्ट नहीं है। मुझे पता है आप सब डरते हैं इस चैप्टर से, लेकिन प्लीज़ आप मेरा विश्वास कीजिए, ये सबसे इजी चैप्टर हो जाएगा आपके लिए अगर आप क्लास में ध्यान से और अच्छे से सारे कॉन्सेप्ट समझेंगे तो, ठीक है। तो बिल्कुल आराम से और बिल्कुल प्यार से इस चैप्टर की शुरुआत करते हैं। सबसे पहला टॉपिक क्या है? Meaning and definition of company. तो कंपनी का मतलब क्या होता है, उसकी डेफिनेशन क्या है, ये देख लेते हैं। सबसे पहले, a company is an artificial person created by law having separate entity with a perpetual succession and a common seal. अरे बाप रे, ये इतना सारा क्या क्या हो रहा है, बिल्कुल चिंता मत करो, एक एक करके सारी चीजों को फीचर्स में समझोगे। अभी सिर्फ इतना याद रखो, कंपनी एक आर्टिफिशियल पर्सन है, ठीक है, एक पर्सन है जो कि आर्टिफिशियल है, ह्यूमन तो होती नहीं है कंपनी। तो एक कंपनी है आर्टिफिशियली जो क्रिएट की जाती है, आर्टिफिशियल पर्सन होती है, ठीक है। कौन क्रिएट करता है? लॉ क्रिएट करता है। क्या होता है? उसकी सेपरेट एंटिटी होती है, मतलब उसके ओनर्स से उसकी आइडेंटिटी अलग होती है, ठीक है। विथ परपेचुअल सक्सेशन क्या होता है वो हम समझेंगे, और कॉमन सील क्या होती है वो भी हम समझेंगे, ठीक है। अभी इसके जस्ट बाद हम फीचर्स डिस्कस करने वाले हैं, उसमें कोई सारे टर्म समझ में आ जाएंगे। तो बस ये इतना याद रख लो। और ये किसने बोला है? प्रोफेस-, प्रोफेसर हैनी ने बोला है, ठीक है। ये आपको एमसीक्यू में पूछ सकते हैं कि ये डेफिनेशन किसने पूछी, अगर वो एमसीक्यू का लेवल और डिफिकल्ट करना चाहते हैं तो, ठीक है, क्योंकि जनरली बच्चे इस चीज़ों पे ध्यान नहीं देते हैं। चलो, company means a company incorporated under this act और एनी प्रीवियस कंपनी लॉ, ठीक है। तो कंपनी का मतलब क्या होता है? ऐसी कोई भी ऑर्गेनाइजेशन जो इनकॉर्पोरेट हुई है, जिसकी शुरुआत हुई है under the act of company law. तो जैसे पार्टनरशिप पे पार्टनरशिप एक्ट अप्लाई हो जाता है, वैसे कंपनीज पे कंपनी लॉ अप्लाई हो जाता है, ठीक है। और ये डेफिनेशन कहाँ लिखी गई है? Section 2 subsection 20 of companies act 2013। तो ये भी पूछा जा सकता है। तो ये दो डेफिनेशंस हैं, ठीक है। कुछ खास नहीं है, लेकिन बस एक बार आपको रिव्यू आपके दिमाग में डालने के लिए मैंने आपसे डिस्कस कर लिया, ठीक है। अब मेन पॉइंट पे आते हैं जो हमें कॉन्सेप्ट समझना है। तो यहां पर आपको कुछ सुंदर सी कलाकारी दिख रही है, वो क्या कलाकारी है वो भी आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। ऑर्गेनाइजेशन, और यहां हम लिख लेते हैं ओनरशिप।
अब बड़े ध्यान से समझो मैं आपको क्या समझाना चाहती हूँ। आपको याद होगा कि आपने इलेवेंथ क्लास में financial statements of sole proprietorship पढ़ा था, पढ़ा था, जहां हम सिर्फ एक इंसान जो है वो अपना बिजनेस स्टार्ट करता है, ठीक है, उसमें कैपिटल लगाता है, उसमें अपनी पूंजी लगाता है, ठीक है। तो ये बेसिकली एक इंसान है जिसने अपनी ऑर्गेनाइजेशन स्टार्ट की, अपना बिजनेस स्टार्ट किया। इसको हम क्या बोलेंगे, इस ऑर्गेनाइजेशन को हम बोलेंगे सोल प्रोप्राइटरशिप, ठीक है। तो ये ऑर्गेनाइजेशन हो जाएगी सोल प्रोप्राइटरशिप, ठीक है। ये बिल्कुल बेसिक लेवल ऑफ बिजनेस है। याद है हमने एक एग्जाम्पल डिस्कस किया था कि मैंने रसगुल्ले का बिजनेस स्टार्ट किया, ठीक है, तब मैं कौन हो गई थी, मैं, मैं उस बिज-, मैंने उस बिजनेस में क्या लगाया था, पूंजी लगाई थी, अपना कैपिटल लगाया था, तो मैं उसकी ओनर हो गई थी उस बिजनेस की। तो मेरा नाम क्या था, सोल प्रोप्राइटर। इतना समझ में आया? तो अगर ऑर्गेनाइजेशन, ऑर्गेनाइजेशन सोल प्रोप्राइटरशिप है, ठीक है, तो उसका जो एक ओनर जो उस बिजनेस को चलाता है उसको हम क्या बोलते हैं, उस ओनर को क्या बोलते हैं, सोल प्रोप्राइटर, अकेला मालिक। आया समझ में? उसके बाद हमारा थोड़ा लेवल बढ़ गया, फिर हम class 12th में आ गए, ठीक है, अपनी क्ला-, 11वीं को पास करके। फिर हमने class 12th में आते से ही एक नया कॉन्सेप्ट सीखा, क्या, पार्टनरशिप का, कि जब एक इंसान से बिजनेस संभल नहीं रहा, उसने अपना थोड़ा ex-, expand किया बिजनेस, तो अब 4 पार्टनर्स, 5 पार्टनर्स या मैक्सिमम 50 पार्टनर्स की लिमिट होती है, ठीक है। तब उसने ऑर्गेनाइजेशन को लेवल अप किया और उसकी सोल प्रोप्राइटर से सम-, सपोज करो अब कौन सी ऑर्गेनाइजेशन बन गई, पार्टनरशिप, ठीक है। अब पार्टनरशिप अगर ऑर्गेनाइजेशन है, उसमें कैपिटल, उसमें पूंजी कौन लगाते हैं, तो ओनरशिप उनके पास होगी, ठीक है। तो यहां पर आप के ओनर्स कौन हो जाएंगे, पार्टनर्स, ठीक है। मैं यहां पर लिख देती हूं ओनरशिप मतलब मालिक कौन होगा, ठीक है, कौन होगा, जो पूंजी लगाएगा, पूंजी या कैपिटल लगाएगा। क्लियर हो गया। अब इसके बाद और एक्सपैंड हुआ बिजनेस, और लेवल अप हुआ। अब ऐसा समझ लो कि अब हमें लाखों करोड़ों में कैपिटल की जरूरत है, ठीक है। तो अब इतना कैपिटल जो है ठीक है, अब हमने बिजनेस का और लेवल अप किया, तो अब पार्टनरशिप से हमारी ऑर्गेनाइजेशन कन्वर्ट कर गई किसमें, कंपनी में। ये मैं सिर्फ आपको लेवल वाइज बता रही हूँ बच्चों, सीधे सीधे कंपनी भी खोली जा सकती है, ऐसा कुछ नहीं कि पहले सोल प्रोप्राइटर खोलनी पड़ेगी फिर पार्टनरशिप फिर कंपनी, ऐसा नहीं होता। ठीक है, मैं सिर्फ आपको लेवल समझा रही हूँ कि सबसे बेसिक लेवल ऑफ बिजनेस होता है सोल प्रोप्राइटरशिप, उससे थोड़ा हायर लेवल होता है पार्टनरशिप, और सबसे हायर लेवल हो जाता है कंपनी, जहां पे बहुत सारे मालिक हो जाते हैं। ठीक है, यहाँ पर जितने पार्टनर्स हैं वो मालिक हैं, यहाँ पे सिर्फ एक अकेला मालिक है, लेकिन कंपनी के जो मालिक हो जाते हैं, ठीक है, कंपनी में जो पैसा लगाते हैं, जो उसका कैपिटल में पैसा लगाते हैं, उनको हम क्या बोल देते हैं, शेयर होल्डर्स या मेंबर्स। ठीक है, तो कंपनी में पूंजी लगाने वाले, ठीक है, कंपनी में कैपिटल देने वाले बहुत सारे लोग, ठीक है, इन सबको हम क्या बोलते हैं, शेयर होल्डर्स या मेंबर्स। ठीक है, तो जैसे आपने देखा होगा कि रिलायंस भले ही किसकी है, हम क्या बोलते हैं, धीरू भाई अंबानी, धीरू भाई अंबानी की है, ठीक है, या टाटा, रतन टाटा की है, लेकिन ये सब मैनेजमेंट का पार्ट होते हैं बच्चों। उसके असली मालिक कौन हो जाते हैं, जो शेयर होल्डर्स जिन्होंने इस कंपनी में पैसा लगाया हुआ है। तो जो भी कंपनी का शेयर होल्ड करेगा, ठीक है, जो भी कंपनी में अपनी पूंजी या कैपिटल लगाएगा, चाहे वो दस रुपए हो चाहे वो एक लाख हो, ठीक है, अगर मैंने एक शेयर भी खरीदा है दस रुपए का, तो भी मेरे पास उस दस रुपए की शेयर की क्या है, ओनरशिप, उस कंपनी में मेरा हिस्सा है। आया समझ में? इतनी क्लियर हो गई बात? तो अब ये चीज समझ में आ गई आपको बहुत अच्छे से कि सोल प्रोप्राइटरशिप में ओनर हो जाता है सोल प्रोप्राइटर, पार्टनरशिप में ओनर हो जाता है पार्टनर्स, और कंपनी के ओनर्स कौन होते हैं? कंपनी के ओनर्स डायरेक्टर्स या मैनेजमेंट नहीं होते, कंपनी का ओनर्स होते हैं शेयर होल्डर्स या मेंबर्स। तो जो भी लोग किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में पूंजी या कैपिटल लगाएगा वो उस पे मालिक होगा, ठीक है, वो उस ऑर्गेनाइजेशन का मालिक कहलाया जाएगा। क्लियर हो गया, ओनर कहलाया जाएगा। चलो तो इतना नोट कर लो, फिर हम आगे बढ़ रहे हैं। चलिए तो अब आगे बढ़ते हैं। Meaning and definition of company को अच्छे से समझने के बाद अब हम समझ लेते हैं कैरेक्टरिस्टिक्स या फीचर्स ऑफ कंपनी क्या होते हैं। ठीक है, सबसे पहला फीचर है हमारा इनकॉर्पोरेशन। ठीक है, तो इनकॉर्पोरेशन मतलब क्या, कंपनी की शुरुआत होना। ठीक है, कंपनी का बेसिकली इंसान का बनना, तो company is an artificial person, तो कंपनी का एग्जिस्टेंस में आना इज इनकॉर्पोरेशन। तो कंपनी एक आर्टिफिशियल पर्सन है जो क्रिएट कौन करता है, लॉ क्रिएट करता है। ठीक है, या तो वो प्रेजेंट कंपनीज एक्ट 2013 में क्रिएटेड है, या वो कंपनी कोई भी प्रीवियस, इसके पहले जो कंपनीज एक्ट अलग-अलग थे, पुराने कंपनीज एक्ट जो थे, उनमें अगर वो और मतलब एग्जिस्टेंस में आई है, ठीक है, तो उसको हम क्या बोलते हैं, कंपनी का इनकॉर्पोरेशन होना। आया समझ में? फिर से एक बार, इनकॉर्पोरेशन का मतलब क्या होता है कि कोई भी कंपनी जो एक आर्टिफिशियल पर्सन की तरह होती है, अगर उसका क्रिएशन, उसका एग्जिस्टेंस हुआ है प्रेजेंट कंपनीज एक्ट 2013 में, जो भी प्रेजेंट प्रोविजंस हैं कंपनीज एक्ट के, उसके तहत वो कंपनी एग्जिस्टेंस में आई है या इनकॉर्पोरेशन हुआ है, या पुराने जो कंपनीज एक्ट थे, मतलब जो पुरानी कंपनीज हैं वो पुराने कंपनीज एक्ट के अकॉर्डिंगली एग्जिस्टेंस में आई थी, ठीक है, तो उसको हम क्या बोलेंगे, कंपनी का इनकॉर्पोरेशन होना, ठीक है। लॉ क्रिएट करता है कंपनी को। Next, separate legal entity. Separate legal entity मतलब क्या होता है कि कंपनी की लीगल एंटिटी उसके ओनर्स या शेयर होल्डर्स से अलग है। लेकिन एक छोटी सी बात यहाँ पर क्या है वो ध्यान से देखो, यहाँ पर मैं शॉर्ट में लिख रही हूं, जब सोल प्रोपराइटर था, सोल प्रोपराइटर और उसका बिजनेस हम अकाउंटिंग पॉइंट ऑफ व्यू से देखते थे बच्चों, ठीक है, यहाँ पर देख लेते हैं, ध्यान देना, यहाँ पर सोल प्रोपराइटर और सोल प्रोपराइटरशिप जो ऑर्गेनाइजेशन थी, इन दोनों को अकाउंटिंग पॉइंट ऑफ व्यू से अलग माना जाता था, ठीक है, तभी हम अकाउंटिंग जो है वो बिजनेस के अकॉर्डिंगली करते थे, लेकिन लीगल पॉइंट ऑफ व्यू से ये सेपरेट नहीं थे। अगर ऑर्गेनाइजेशन की उधारी ये नहीं चुका पा रहे, ऑर्गेनाइजेशन अपनी उधारियां नहीं चुका पा रही, तो किसकी कॉलर पकड़ी जाती थी, सोल प्रोपराइटर की कॉलर पकड़ी जाती थी, ठीक है, और उसको भले अपना घर बेच देना पड़े, अपने बर्तन बेच देना पड़े, लेकिन उसको वो लाइबिलिटीज को चुकाना पड़ता था। आया समझ में? सिमिलरली अपने पार्टनरशिप में भी पढ़ा है कि account, accounting point of view से पार्टनर्स, पार्टनर्स और पार्टनरशिप की आइडेंटिटी सेपरेट है, ठीक है, लेकिन legal identity, legal point of view से इन दोनों की आइडेंटिटी सेपरेट नहीं है, ठीक है। तो हम अकाउंटिंग करते हैं पार्टनरशिप फर्म के अकॉर्डिंगली, ठीक है, लेकिन लीगल पॉइंट ऑफ व्यू से सेपरेट आइडेंटिटी नहीं है, मतलब ये दोनों एक ही इंसान है। अगर पार्टनरशिप अपनी उधारी नहीं चुका पाई तो पार्टनर्स से वो पैसा वसूल किया जा सकता है, उनको भले अपना घर बेचना पड़े, ठीक है, अपने बर्तन बेचने पड़े, अपना सब कुछ बेच देना पड़े, ठीक है, लेकिन पार्टनर्स की कॉलर पकड़ी जाएगी। लेकिन अब जो कहानी में ट्विस्ट है वो ये है कि कंपनी और शेयर होल्डर्स या मेंबर्स की सेपरेट लीगल एंटिटी होती है, तो अगर कंपनी अपना लोन नहीं चुका पा रही, ठीक है, अपनी उधारी नहीं चुका पा रही, तो उसके मेंबर्स या उसके शेयर होल्डर्स को नहीं पकड़ा जाएगा, ठीक है, दोनों की लीगल एंटिटी अलग-अलग है। समझ में आया? तो यहाँ पर आपको एक चीज समझ में आ जानी चाहिए कि कंपनी और ओनर्स या शेयर होल्डर्स की सेपरेट लीगल एंटिटी है, लेकिन बाकी जो था सोल प्रोप्राइटर और पार्टनर्स, ठीक है, सोल प्रोप्राइटरशिप और पार्टनरशिप, इनकी सेपरेट लीगल एंटिटी नहीं है, इनका अकाउंटिंग पॉइंट ऑफ व्यू से इनकी एंटिटी डिफरेंट है, ठीक है। अकाउंटिंग पॉइंट ऑफ व्यू में इन दोनों इंसानों को अलग माना जाता है, लेकिन लीगल पॉइंट ऑफ व्यू से इन दोनों को एक ही माना जाता है, ठीक है। क्लियर हो गया? चलो आगे बढ़ते हैं। Artificial person in the eyes of law, ठीक है, आईज ऑफ लॉ मतलब लॉ की नजर में हमारा जो कंपनी है क्या है, आर्टिफिशियल पर्सन है, ठीक है। तो लॉ की नजर में भी कंपनी क्या है, एक पर्सन है, आर्टिफिशियल पर्सन है, जो कोई भी कॉन्ट्रैक्ट्स में एंटर हो सकता है, बिजनेस को कंडक्ट कर सकता है, स्यू और बी स्यूड मतलब किसी पे केस कर सकता है, कोई उस पे केस कर सकता है, ठीक है। तो इसको बिल्कुल इंसान की तरह ट्रीट किया है किसने, लॉ ने, ठीक है। तो कैन बी स्यू और sued for its debts and actions, तो उसकी जो भी डेट्स हैं, जो धारी है या जो भी उसके एक्शंस है, उसके कारण इसको कंपनी को एक अलग पर्सन माना जाता है in the eyes of law, ठीक है। इनकॉर्पोरेशन मतलब कंपनी का जन्म होना, ठीक है। सेपरेट लीगल एंटिटी में ये बोल, बोल दिया गया कि कंपनी और शेयर होल्डर्स अलग अलग हैं, ठीक है, उनकी सेपरेट लीगल एंटिटी है। कंपनी ने गड़बड़ की तो शेयर होल्डर्स को नहीं पकड़ सकते आप, ठीक। आर्टिफिशियल पर्सन में ये बोल दिया गया कि लॉ की नज़र में कंपनी एक आर्टिफिशियल पर्सन है जो बिल्कुल दूसरे इंसानों की तरह कॉन्ट्रैक्ट्स में एंटर हो सकता है, बिजनेस को कंडक्ट कर सकता है, उस पर केस हो सकता है या वो किसी पे केस कर सकता है for its debts and actions. Clear हो गया? अब ये बड़ा मजेदार है नेक्स्ट पॉइंट, परपेचुअल एग्जिस्टेंस, ठीक है। परपेचुअल एग्जिस्टेंस का मतलब क्या होता है? Life of company not affected by death, lunacy, bankruptcy of its members और शेयर होल्डर्स। अब ध्यान से देखो, अगर यहाँ पर सोल प्रोप्राइटर है वो बैंकरप्ट हो गया, ठीक है, उसका दिवालिया हो गया, या वो मर गया, या वो पागल हो गया, तो क्या ये सोल प्रोप्राइटरशिप अब चल पाएगी? नहीं चल पाएगी, ठीक है। ये अकेला तो होल सोल ओनर था इसका। लेकिन पार्टनरशिप में क्या होता है, पार्टनरशिप में भी सेम, अगर यहाँ पे सारे पार्टनर्स मर गए तो आपकी पार्टनरशिप खत्म हो जाएगी, बचेगा ही नहीं, ठीक है। या आप पागल हो गए अगर ये पार्टनर्स, या बैंकरप्ट हो गए तो पार्टनरशिप खत्म हो जाएगी। लेकिन बच्चों कंपनी का ऐसा नहीं है, ठीक है। कम चाहे शेयर होल्डर्स पागल हो जाए, मर जाए, कंपनी को कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। कंपनी चलती रहेगी, कंपनी चलती रहेगी। तो life of company not affected by death, lunacy और बैंक्रप्सी ऑफ इट्स मेंबर्स और share holders. It can be ended only by winding up through the process of law. उसको सिर्फ खत्म किया जा सकता है लॉ के द्वारा, ठीक है। किसी भी मेंबर को कुछ भी होने से वो उसका एंड नहीं होगा। तो यहाँ पर एक छोटा सा लाइन लिख लो या स्लोगन लिख लो तो आपको हमेशा ये याद रहेगा। क्या यहाँ पे याद कर लेते हैं, members will come members will go. तो मेंबर्स आएंगे, मेंबर्स जाएंगे, लेकिन company goes on forever जब तक लॉ ना बोल दे। तो लोग आएंगे, लोग जाएंगे, कंपनी को फर्क नहीं पड़ेगा, कंपनी अपना चलती रहेगी, चलती रहेगी, चलती रहेगी। तो परपेचुअल एग्जिस्टेंस का मतलब यही होता है कि members will come, members will go, but company को फर्क नहीं पड़ता, कंपनी तो हमारी चलती रहेगी। ठीक है, क्लियर हो गया। लिमिटेड लायबिलिटी, अब लिमिटेड लायबिलिटी का मतलब क्या होता है? देखो, सोल प्रोप्राइटर और पार्टनर्स की लायबिलिटी क्या होती है? अनलिमिटेड। अगर उनकी ऑर्गेनाइजेशन सोल प्रोप्राइटरशिप या पार्टनरशिप अपनी उधारी नहीं चुका पाती तो इनके घर पे तक बात आ सकती है, इनको, इनको घर भी बेचना पड़ सकता है। तो इनकी लायबिलिटी क्या होती है? अनलिमिटेड। ठीक है, लेकिन liability of its members, company के जो मेंबर्स होते हैं उनकी लायबिलिटी होती है लिमिटेड। कितनी लिमिटेड होती है? To the value of share subscribed by them, जितने ओन कर रहे हैं वो या जितने सब्सक्राइब किए उन्होंने शेयर्स, उस वैल्यू तक। ठीक है, या amount guaranteed at the time of winding up, या अगर उन्होंने मेंबर्स ने अमाउंट गारंटी किया कि अगर कंपनी वाइंड अप होती है तो हम चलो 1 लाख देंगे, हम 5 लाख देंगे, हम 10 लाख देंगे, जो भी हो सकता है। ठीक है, तो बस इनकी लायबिलिटी इतनी ही लिमिटेड होती है। उन्होंने जितने अमाउंट की गारंटी दी है वाइंडिंग अप के टाइम पे, अगर दी है तो, या अगर नहीं दी है तो उन्होंने जितना शेयर के लिए सब्सक्राइब किया है, ठीक है, उतना अमाउंट देना उनकी लायबिलिटी है, दैट्स इट। अब कंपनी अगर अपनी उधारी नहीं चुका पा रही तो वो, वो कंपनी खुद जाने। ठीक है, उसका, उसके लिए जो शेयर होल्डर्स या मेंबर्स हैं उनके घर पे बात नहीं आ सकती, उनके घर या बर्तन नहीं बेचे जाएंगे। क्लियर हो गया? चलो, ट्रांसफरेबिलिटी ऑफ शेयर्स। तो ट्रांसफरेबिलिटी ऑफ शेयर्स मतलब क्या होता है ये हम सबको पता है। आज मेरे पास रिलायंस के शेयर्स हैं, ठीक है, और अब मुझे लग रहा है कि मुझे अच्छा प्राइस मिल रहा है, तो हम क्या करते हैं, हम शेयर्स बेच देते हैं। ठीक है, तो कोई और वो शेयर्स अब ओन करने लगेगा। तो आज मैं ओनर थी, कल कोई और ओनर होगा, कल कोई और शेयर होल्डर होगा। तो क्या आप एक इंसान दूसरे इंसान को शेयर्स ट्रांसफर कर सकता है? बिल्कुल कर सकता है। ठीक है, तो shares of company are freely transferable. किसी भी कंपनी के शेयर्स जो है वो आप फ्रीली ट्रांसफर कर सकते हो, बेच सकते हो, खरीद सकते हो, लेकिन except in case of private companies. Private companies जो है वो ये नहीं कर सकती। ठीक है, उनके आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन में जो चीज़ मेंशन होती है उनको वो चीज़ फॉलो करनी पड़ती है। ठीक है, तो अभी प्राइवेट कंपनीज क्या होता है, पब्लिक कंपनीज क्या होता है, सब कुछ समझ में आएगा। अभी सिर्फ इतना याद करो कि शेयर्स ऑफ कंपनी क्या हो सक-, हो सकता है, फ्रीली ट्रांसफर कर सकते हैं आपस में, ठीक है, लेकिन except for private companies. Clear हो गया इतना? चलो, मैनेजमेंट एंड ओनरशिप, ये हमने सबसे शुरू में ही समझ लिया कि कभी भी मैनेजमेंट और ओनरशिप को मिक्स नहीं करना है। ठीक है, जो मैनेज कर रहे हैं जरूरी नहीं है कि वो ओनर्स हों। क्लियर हो गया? Company is not managed by all members. अब एक चीज समझो, यहाँ पे एक इंसान मैनेज कर रहा था, यहाँ पे चार इंसान मैनेज कर रहे थे, यहाँ पे लाखों लोग होते हैं। क्या अब लाखों लोग आ जाएंगे कंपनी को मैनेज करने के लिए? पॉसिबल ही नहीं है, ठीक है, इम्पॉसिबल चीज़ है ये। तो इसीलिए बच्चों क्या होता है कि इनको हम क्या बोलते हैं, ओनर्स। ये लगाते हैं अपना पैसा, ये ओन करते हैं कैपिटल, Share Capital, ठीक है। लेकिन फिर ये कुछ लोगों को इलेक्ट करते हैं कि ये हमारा कंपनी को मैनेज करेंगे, ठीक है, वो हो जाते हैं कौन, डायरेक्टर्स। तो उनको आप क्या बोलते हो, मैनेजमेंट। तो company is not managed by all members but their elected representative called directors. तो वो एक रिप्रेजेंटेटिव को इलेक्ट करते हैं कि ठीक है हमारे बिहाफ पे ये इंसान जो है ये इस कंपनी को मैनेज करेगा, ये, ये, ये दस इंसान इस कंपनी को मैनेज करेंगे, तो वो उस कंपनी के डायरेक्टर्स बन जाते हैं, ठीक है, या उसको आप मैनेजमेंट भी बोल सकते हो। तो इसीलिए मैनेजमेंट और ओनरशिप दोनों क्या है, अलग अलग हैं, सेपरेट हैं, ठीक है। जो कंपनी को मैनेज करते हैं वो है मैनेजमेंट या डायरेक्टर्स, और जो कंपनी में शेयर्स होल्ड करते हैं, जो कंपनी में अपना कैपिटल लगा के बैठे हैं, पैसा लगा के बैठे हैं, वो क्या हो जाते हैं, वो शेयर होल्डर्स या ओनर्स हो जाते हैं। क्लियर हो गया इतना? कॉमन सील क्या होता है? अब जैसे सोल प्रोपराइटर है, ठीक है, उसको कुछ भी अगर उसकी फर्म में कुछ भी हो रहा है डॉक्यूमेंट से तो वो खुद साइन करता है, ठीक है, वहां पे पार्टनर्स साइन करते हैं पार्टनरशिप में। लेकिन कंपनी के केस में बच्चों कंपनी का खुद का एक सिग्नेचर होता है, हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है, कॉमन सील बेसिकली, ठीक है। तो कंपनी का जो खुद का सिग्नेचर होता है उसको बोल देते हैं क्या, कॉमन सील। तो सिग्नेचर ऑफ कंपनी होता है common seal. It is affixed to all important documents of a company. तो जो भी इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स होते हैं कंपनी के उस पर कॉमन सील या ठप्पा, सील बोलते हैं ना कंपनी की, वो लगाया जाता है, ठीक है। तो अब कंपनी खुद आके तो साइन कर नहीं सकती अपनी, वो एक आर्टिफिशियल पर्सन है, तो इसलिए क्या किया जाता है, उसके बिहाफ पे एक सील बना दिया जाता है। तो अगर वो सील किसी डॉक्यूमेंट पे लग गया तो क्या मान लिया जाता है कि कंपनी ने अपना सिग्नेचर कर दिया, कंपनी ने अपना साइन कर दिया। आया समझ में? तो ये सारे आपके फीचर्स हो गए। एक बार जल्दी से नोट कर लो इन फीचर्स को, और कोई डाउट हो तो पूछ लो, ठीक है। तो ये वाले फीचर्स हो गए आपके सारे। तो हम लोगों ने कौन-कौन से फीचर्स देख लिए, जल्दी से रिवाइज कर लेते हैं। इनकॉर्पोरेशन, कंपनी का जन्म कैसे होता है, कौन से एक्ट्स में होता है। सेपरेट लीगल एंटिटी, कंपनी की सेपरेट लीगल एंटिटी होती है उसके शेयर होल्डर्स से। कंपनी एक आर्टिफिशियल पर्सन होती है, ठीक है, वो एक पर्सन की तरह कॉन्ट्रैक्ट्स में एंटर कर सकती है, बिजनेस कंडक्ट कर सकती है। परपेचुअल एग्जिस्टेंस, मेंबर्स आएंगे मेंबर्स जाएंगे, कंपनी को फर्क नहीं पड़ता, कंपनी चलती रहेगी। लिमिटेड लायबिलिटी, मेंबर्स की लायबिलिटी लिमिटेड होती है, शेयर्स को ट्रांसफर किया जा सकता है। मैनेजमेंट और ओनरशिप दोनों अलग होते हैं, और कंपनी का साइन को क्या बोलते हैं हम, कॉमन सील। क्लियर हो गए फीचर्स?
चलिए, तो फीचर्स ऑफ कंपनी देखने के बाद अब हम अपना थर्ड टॉपिक देखते हैं, kinds of company. तो किन किन प्रकार की, किन किन तरह की कंपनीज होती हैं, ठीक है। तो आपने नाम सुना होगा और नहीं सुना तो कोई बात नहीं, अब सुन लीजिए। प्राइवेट कंपनी होती है, पब्लिक कंपनी होती है और वन पर्सन कंपनी भी होती है, ठीक है। तो ये तीन तरह की कंपनीज होती हैं। अब एक एक कंपनी का हम, हमने पूरा एक चार्ट बना के रख लिया है, अब हम एक एक कंपनी की सारी डिटेल्स देखते जाते हैं। तो प्राइवेट कंपनी में, ठीक है, नंबर ऑफ मेंबर्स कितने होते हैं? मेंबर्स मतलब क्या होता है? वही जो एक सोल प्रोप्राइटरशिप में जो ओनर होता है, पार्टनरशिप फर्म का पार्टनर होता है, तो वैसे ही कंपनी के कौन होते हैं? शेयर होल्डर्स या मेंबर्स, ठीक है। तो ये कौन होते हैं? बेसिकली ओनर होते हैं, ठीक है। तो कितने ओनर्स हो सकते हैं? प्राइवेट कंपनी में लिमिट दी है कि मिनिमम दो ओनर तो होने ही चाहिए, ठीक है। तो दो लोग मिलके भी प्राइवेट कंपनी खोल सकते हैं। और मैक्सिमम कितने हो सकते हैं? मैक्सिमम 200 ओनर हो सकते हैं, उससे ज्यादा नहीं, ठीक है। तो प्राइवेट कंपनी का क्लियर हो गया। पब्लिक कंपनी में कितने मिनिमम ओनर्स होने चाहिए? तो मिनिमम सात लोग चाहिए, मिनिमम सात ओनर्स चाहिए जो पब्लिक कंपनी स्टार्ट कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन मैक्सिमम लिमिट है, कोई लिमिट नहीं है, नो लिमिट, अनलिमिटेड कितने भी ओनर्स हो सकते हैं। वन पर्सन कंपनी, नाम में ही आंसर छुपा है, वन पर्सन कंपनी मतलब एक पर्सन की कंपनी, तो मिनिमम एंड मैक्सिमम लिमिट क्या है? वन, ठीक है। समझ में आया? तो अगर एक इंसान, सिर्फ एक इंसान कंपनी स्टार्ट कर रहा है तो वो कौन सी कंपनी स्टार्ट कर सकता है? वन पर्सन कंपनी, ठीक है। लेकिन अब एक से अगर बढ़ गया, दो हो गए, तो फिर वो जा सकता है प्राइवेट कंपनी, वो अपना प्राइवेट कंपनी बना सकता है। और मिनिमम सेवन ओनर्स चाहिए आपको, मिनिमम सेवन मेंबर्स चाहिए, किसके लिए? पब्लिक कंपनी के लिए, ठीक है। यहाँ पर वन पर्सन में मिनिमम एंड मैक्सिमम वन चाहिए, प्राइवेट में मिनिमम दो, मैक्सिमम दो सौ और पब्लिक में मिनिमम सात, मैक्सिमम नो लिमिट। क्लियर हो गया? चलो, नंबर ऑफ डायरेक्टर्स, ये कौन है भाई? ये वो नौकर हैं जो ओनर्स अपॉइंट करते हैं, या इसको आप मैनेजमेंट भी बोल सकते हो, ठीक है। तो बेसिकली इतने ओनर्स जो हैं ये सब लोग पार्टिसिपेट नहीं कर सकते बिजनेस एक्टिविटीज में, तो ये लोग बेसिकली क्या करते हैं, डायरेक्टर्स या मैनेजमेंट को हायर करते हैं बिजनेस रन करने के लिए, ठीक है। मैंने आपको अभी फीचर्स में समझाया था ओनरशिप और मैनेजमेंट के बीच में क्या डिफरेंस होता है। चलो, तो प्राइवेट कंपनी में कम से कम दो डायरेक्टर्स तो चाहिए, और मैक्सिमम 15 डायरेक्टर्स अलाउड है, ठीक है। पब्लिक कंपनी में मिनिमम 3 डायरेक्टर्स तो चाहिए, मैक्सिमम 15 डायरेक्टर्स अलाउड है, ठीक है। वन पर्सन कंपनी में मिनिमम एक डायरेक्टर, सिर्फ एक डायरेक्टर से काम चल जाएगा, मैक्सिमम 15। तो जैसा कि आप देख सकते हो कि तीनों में मैक्सिमम 15 डायरेक्टर्स हैं, ठीक है। वन पर्सन कंपनी में मिनिमम एक, नाम में ही आंसर है, देखो इसको ऐसे याद करने का तरीका है। वन पर्सन में आपको नंबर ऑफ मेंबर भी एक चाहिए और मिनिमम एक डायरेक्टर भी चाहिए, लेकिन मैक्सिमम 15 हो सकता है डायरेक्टर्स, ठीक है। पब्लिक कंपनी में भी मैक्सिमम 15 है, प्राइवेट कंपनी में भी मैक्सिमम 15 है, लेकिन वन पर्सन कंपनी में मिनिमम एक डायरेक्टर, प्राइवेट कंपनी में मिनिमम 2 डायरेक्टर और पब्लिक कंपनी मिनिमम 3, ठीक है। तो बेसिकली यहाँ पर हमारा, अगर आप देखो, अगर कंपनी का साइज देखें हम, ठीक है, तो हमारा वन पर्सन कंपनी सबसे छोटा है, उससे थोड़ा बड़ा हुआ तो क्या हो जाएगा आपकी प्राइवेट कंपनी, और उससे बड़ी पब्लिक कंपनी, ऐसा समझ लो, ठीक है। तो आपको ये डिटेल्स याद करने में आसानी होगी। अब पेड अप कैपिटल क्या होता है? पेड अप कैपिटल मतलब वही जैसा आपका ओनरशिप में क्या होता है, सोल प्रोप्राइटर में आपका हो जाता है ओनर्स का कैपिटल अकाउंट, पार्टनरशिप में क्या हो जाता है पार्टनर्स का capital account. Similarly paid up capital यहाँ पे क्या हो जाएगा, जो ओनर्स ने कितना पैसा लगाया है, तो ये आपका क्या हो जाएगा बेसिकली पूंजी, कितनी पूंजी लगाई है, तो पेड अप कैपिटल कितना, प्राइवेट कंपनी मिनिमम 1 लाख रुपए तो आपको पूंजी चाहिए ही चाहिए, ठीक है। पब्लिक कंपनी में मिनिमम 5 लाख तो चाहिए ही चाहिए, ठीक है। तो greater than equal to 1 lakh private में आ जाएगा, greater than equal to 5 lakh public में आ जाएगा, और 1 पर्सन में भी 1 लाख मिनिमम पैसा चाहिए 1 पर्सन कंपनी स्टार्ट करने के लिए, इतना कैपिटल तो लगाना ही पड़ेगा। तो पेड अप कैपिटल की लिमिट भी दे दी गई है, क्लियर हो गया। ट्रांसफर ऑफ शेयर्स, ठीक है, तो यहाँ पर प्राइवेट कंपनी क्या होती है, प्राइवेट कंपनी अपने शेयर्स को ट्रांसफर करना इतना ईजी नहीं है, प्रोहिबिटेड नहीं है, टोटली मना नहीं है, लेकिन आर्टिकल्स ऑफ एसोसिएशन, कुछ याद आ रहा है, business studies, article of association कुछ पढ़ा था आपने, ये आपका होमवर्क है, अगर आपको याद नहीं आ रहा तो आप जाके रेफर करो, ठीक है। तो आर्टिकल्स ऑफ एसोसिएशन जो है वो रिस्ट्रिक्ट कर देते हैं प्राइवेट कंपनी में क्या, शेयर्स का ट्रांसफर करना, एक इंसान से दूसरे इंसान में शेयर्स का ट्रांसफर नहीं कर सकते, ठीक है, रिस्ट्रिक्ट किया हुआ है, ठीक है, कुछ रिस्ट्रिक्शंस डाल दिए गए हैं, लेकिन प्रोहिबिट नहीं किया है, टोटली मना होगा या बिल्कुल गुनाह हो जाएगा अगर आपने ट्रांसफर कर दिया, वो ऐसा नहीं बोला है, ठीक है, तो रिस्ट्रिक्टेड है। पब्लिक कंपनी, पब्लिक कंपनी का क्या बोला है कि फ्रीली ट्रांसफर कर सकते हो, तो एक इंसान दूसरे इंसान को फ्रीली अपने शेयर्स बेच सकता है, किसी दूसरा इंसान किसी तीसरे इंसान से शेयर्स खरीद सकता है, तो फ्रीली एक इंसान से दूसरे इंसान में आप शेयर्स को ट्रांसफर कर सकते हो। वन वन पर्सन कंपनी में तो ये एप्लीकेबल ही नहीं है, ठीक है, क्लियर हो गया इतना, तो नॉट एप्लीकेबल। अब आ जाता है सब्सक्रिप्शन ऑफ शेयर्स पे।
अब ध्यान से देखो, देखो नाम में ही सबके आंसर्स छुपे हैं। प्राइवेट कंपनी, प्राइवेट, ठीक है, तो अगर प्राइवेट कंपनी है तो shares can not be offered to public, तो पब्लिक को शेयर्स ऑफर नहीं किए जा सकते, ठीक है। जो उनके मेंबर्स या ओनर होंगे वो शेयर्स को होल्ड करेंगे, लेकिन पब्लिकली शेयर्स को ऑफर नहीं किया जा सकता। ये कौन है? Private company. Similarly one person company, अब एक ही इंसान की कंपनी है तो shares can not be offered to public, सिर्फ इसका एक मेंबर होगा बस, एक ओनर होगा इसका। आया समझ में? तो ये भी पब्लिक को नहीं दे सकते। लेकिन पब्लिक कंपनी, नाम में ही answer, shares can be offered to public. Public company में आपका शेयर्स आप पब्लिक को ऑफर कर सकते हो। इसका एक छोटा सा एग्जाम्पल, प्राइवेट कंपनी, जैसे आपने सुना होगा, सबको पता है, फ्लिपकार्ट, ओला, जूम कार, ये सारी आपकी प्राइवेट कंपनीज है। जी हाँ, ये सारी आपकी प्राइवेट कंपनीज है, ठीक है। अब पब्लिक कंपनी आपने अगर सुना होगा, BHEL, NTPC limited, ठीक है, ये सारी आपकी पब्लिक कंपनीज हैं जहां पे उनके शेयर जो हैं आपके ट्रेड किए जाते हैं। आया समझ में? या पब्लिक को ऑफर किए जाते हैं, ऐसा समझ लो। अभी हम थोड़ा सिंपल सिंपल वे में समझते हैं, फिर आगे धीरे धीरे कॉन्सेप्ट्स अपने बिल्डअप करते जाएंगे। चलो यहां तक कहानी क्लियर हो गई। अब एक लास्ट चीज बहुत ही इजी, नाम। क्या नाम होगा? तो प्राइवेट कंपनी अगर है तो वो क्या करेगी, अपने नाम के आगे private limited used as a part of name. तो अपने पार्ट, जैसे सपोज एबीसी है तो एबीसी प्राइवेट लिमिटेड, अगर प्राइवेट कंपनी है तो प्राइवेट लिमिटेड लगा देगी आगे, ठीक है। आया समझ में? जैसे हम डॉक्टर लगाते हैं नाम के आगे, हम इंजीनियर लगाते हैं, हम सीए लगाते हैं, सीएच लगाते हैं, ठीक है। तो सिमिलरली यहाँ पर कंपनीज भी क्या करती हैं, वो अपनी आइडेंटिटी दिखाती हैं कि वो प्राइवेट है या वन पर्सन है या पब्लिक है। तो कैसे दिखाएंगी? अगर प्राइवेट है तो क्या बताएगी, एबीसी प्राइवेट लिमिटेड कंपनी हो जाएगी। अगर वही एबीसी पब्लिक कंपनी है तो क्या बोलेगी, एबीसी लिमिटेड, प्राइवेट वर्ड हट जाएगा, ठीक है। तो ABC limited used as a part of name, तो यहाँ पे लिमिटेड यूज करेंगे। वन पर्सन में क्या होता है, ओपीसी, इसी का शॉर्ट फॉर्म ओपीसी। तो one person company is used, OPC is used as part of the name. Clear हो गया इतना, इतनी इतनी कहानी समझ में आ गई, ठीक है। तो प्राइवेट में प्राइवेट लिमिटेड यूज होगा, पब्लिक कंपनीज लिमिटेड यूज करेंगी सिर्फ, और वन पर्सन कंपनी ओपीसी अपने नाम में यूज करेंगी। तो ये आपने काइंड्स ऑफ कंपनीज समझ लिया, तीन तरह की, प्राइवेट, पब्लिक और वन पर्सन। चलो जल्दी से चार्ट बना लो, पूरे नोट्स अच्छे से लिख लो।
चलिए तो अब देख लेते हैं इसके बाद हमारा आज का लास्ट टॉपिक कि प्राइवेट कंपनी और पब्लिक कंपनी किन किन टाइप्स की होती हैं, ठीक है, जहाँ पे मेंबर्स की लाइबिलिटीज कैसी कैसी होती हैं, तो ये देख लेते हैं। चलो, तो यहाँ पर नेक्स्ट टॉपिक है types of companies, private and public किस किस तरह की होती है। तीन, अनलिमिटेड कंपनी होती है, लिमिटेड बाय गारंटी होती है, लिमिटेड बाय शेयर्स होती है। अब इसका मतलब क्या है, ठीक है, वो हम ध्यान से देखते हैं। अनलिमिटेड कंपनी, वही नाम में आंसर छुपा है, अनलिमिटेड कंपनी मतलब जहां पे मेंबर्स की लाइबिलिटी जो है वो अनलिमिटेड है। याद है मैंने आपको पार्टनरशिप में पढ़ाया था कि पार्टनर्स की लाइबिलिटी अनलिमिटेड होती है। अगर पार्टनरशिप फर्म अपनी उधारी नहीं चुका पा रही है तो उसके लिए क्या होगा, पार्टनर्स के घर के बर्तन, घर की प्रॉपर्टी सब कुछ बिक सकता है, ठीक है, उनकी पर्सनल प्रॉपर्टी भी बेची जा सकती है फर्म के डेट्स को मीट करने के लिए। तो सिमिलरली अनलिमिटेड कंपनी में क्या हो सकता है, यहाँ पे ओनर कौन होते हैं, मेंबर होते हैं, ठीक है, तो यहाँ पर मेंबर्स की जो लाइबिलिटी होती है वो अनलिमिटेड होती है। तो इन केस अगर कंपनी डिफॉल्ट कर रही है, ठीक है, या कंपनी अगर बंद हो रही है, तो डेटर्स, जो भी कंपनी के जो क्रेडिटर्स हैं, उधारियां हैं, उनको चुकाने के लिए मेंबर्स के पर्सनल प्रॉपर्टी को भी बेचा जा सकता है, उनके घर के बर्तन भी बिक सकते हैं। क्लियर हो गया इतना? तो ये है अनलिमिटेड कंपनी। लेकिन ऐसी कंपनीज जो है प्रैक्टिकली हमारे इंडिया में, हमारे देश में एग्जिस्ट नहीं करती, ठीक है, यहाँ पर मेंबर्स की लाइबिलिटी को अनलिमिटेड नहीं किया जाता, तो ये कंपनीज हमारे इंडिया में एग्जिस्ट नहीं करती, इस तरह की कंपनीज, ठीक है। लिमिटेड बाय गारंटी, तो लिमिटेड बाय गारंटी का मतलब क्या होता है? लिमिटेड बाय गारंटी का मतलब होता है, फिर से नाम में आंसर छुपा है, जो गारंटी से लिमिटेड हो, मतलब कितनी लाइबिलिटी है, जितनी गारंटी दी है, ठीक है। तो यहाँ पर देखो आंसर क्या बोल रहा है, where the liability of member is limited up to the amount of guarantee given, ठीक है। तो यहाँ पे लाइबिलिटी कितनी होगी मेंबर की, जितनी उसने गारंटी दी होगी। तो बेसिकली क्या होता है, अगर फर्म, हमारी कंपनी, सॉरी, यहाँ पर अगर हमारी कंपनी पार्टनरशिप पढ़ा पढ़ा के अब मैं फर्म बोलने लगी हूँ, चलो, तो यहाँ पे हमारी जो कंपनी है, ठीक है, ये हमारी शटडाउन होने वाली है, बंद होने वाली है। तो सपोज तीन मेंबर्स थे, उन्होंने हमें पहले प्रॉमिस किया था कि अगर इन केस हमारी कंपनी शटडाउन होती है, ठीक है, तो मैं दो लाख रुपए दूंगा, मैं पांच लाख दूंगा और मैं दस लाख दूंगा।
ठीक है, अब क्या हुआ कि कंपनी एक्चुअली शट डाउन होने जा रही है, तो क्या होगा, इन तीनों मेंबर्स की लायबिलिटी कितनी होगी, जितनी उन्होंने गारंटी दी है, जितने का उन्होंने हमें प्रॉमिस किया है। ठीक है, तो इस मेंबर की लायबिलिटी कितनी हो जाएगी, 2 लाख हो जाएगी जितनी उसने गारंटी दी थी। इस मेंबर की लायबिलिटी 5 लाख हो जाएगी और इस मेंबर की लायबिलिटी 10 लाख हो जाएगी। तो at the time of winding up of company, या जब कंपनी बंद हो रही है, तब इन तीनों मेंबर्स को जितना जितना इन्होंने प्रॉमिस किया था, जितने जितने की उन्होंने गारंटी ली थी, उनकी लायबिलिटी इतनी हो जाएगी कि उनको इतना अमाउंट पे करना पड़ेगा। तो ये होती है ऐसी लायबिलिटीज को क्या बोलते हैं हम, लिमिटेड बाय गारंटी। आया समझ में? लिमिटेड बाय शेयर्स का मतलब क्या होता है? तो बेसिकली लिमिटेड बाय शेयर्स का मतलब वही, फिर से नाम में आंसर छुपा है। सपोज हमारा एग्जाम्पल ले लेते हैं कि एक शेयर की वैल्यू है कितना, सपोज 100 रुपए है। ठीक है, एक शेयर की वैल्यू अगर 100 रुपए है और एक मेंबर है जिसने सपोज एक शेयर खरीदा है, ठीक है, लेकिन इस मेंबर ने पेड ओनली 70 रुपीज। अब इस मेंबर ने एक शेयर खरीदा लेकिन सिर्फ 70 रुपए दिए हैं, तो अभी कितने ड्यू हैं, कितना ड्यू है, 30 रुपए बचा हुआ है जो इस मेंबर से लेना है, इस ओनर से लेना है। आया समझ में? तो इस मेंबर से 30 रुपए जो लेना है, तो बस ये 30 रुपए तक अब इसकी लाइबिलिटी बनती है। तो इस मेंबर की लाइबिलिटी कितनी है, जितना शेयर उसने खरीदे हैं कंपनी में, जितने शेयर्स उसने खरीदे हैं उस अमाउंट तक उसको पैसा देना बनता है, उतनी उसकी लाइबिलिटी है। ठीक है, जितना भी उसका अनपेड अमाउंट है बस उतना ही उसका लाइबिलिटी है, जो उसका शेयर का अमाउंट का अनपेड अमाउंट है। आया समझ में? तो where the liability of member is limited up to the amount of unpaid portion of share, तो जितना भी अनपेड पोर्शन ऑफ शेयर है बस यही इतना ही इसको देना बनता है। अब कंपनी बंद हो कुछ भी हो, इसने कोई गारंटी नहीं ली, तो ये सिर्फ शेयर्स का अमाउंट अनपेड अमाउंट ही देने के लिए लायबल है। आया समझ में? क्लियर हो गया? तो यहाँ पर बच्चों एक चीज समझ लो, हमारे जनरली जो कंपनीज हैं वो यही वाली एग्जिस्ट करती हैं, that is limited by shares. ठीक है, ये कॉन्सेप्ट्स हैं अनलिमिटेड कंपनी का, लिमिटेड बाय गारंटी। ठीक है, ये बहुत अनयूजुअल कॉन्सेप्ट है, but limited by shares general concept है। जनरली जो हमारी पब्लिक और प्राइवेट कंपनीज होती हैं सारी लिमिटेड बाय शेयर्स ही होती हैं। क्लियर हो गया, इतना समझ में आ गया? तो ये तीनों टाइप आप अच्छे से नोट कर लो, किस किस टाइप की लाइबिलिटीज होती है वो अच्छे से देख लो, और इसमें कोई डाउट हो तो पूछ लो। Unlimited companies, companies limited by guarantee और लिमिटेड बाय शेयर। तो अनलिमिटेड में लाइबिलिटी अनलिमिटेड है, लिमिटेड बाय गारंटी में लाइबिलिटी जितनी गारंटी ली है उतनी है कंपनी के बंद होने पर जो देना पड़ेगा, और लिमिटेड बाय शेयर्स में बस जितना अनपेड पोर्शन ऑफ शेयर है जो मेंबर ने अभी नहीं दिया है उतनी ही उसकी लाइबिलिटी बनती है, दैट्स इट।
क्लियर हो गया इतना? चलिए, तो हमारा जो Accounting for share capital का आज Concept Part 1 था, आज सब कुछ इंट्रोडक्टरी था। धीरे धीरे हम कॉन्सेप्ट्स बिल्ड करते जाएंगे। मैं एकदम से अगर हाई लेवल के कॉन्सेप्ट्स पे या कॉम्प्लेक्स कॉन्सेप्ट्स पे जंप करूंगी तो आपको कंफ्यूजन होगा, इसलिए पहले थोड़ा सा बैकग्राउंड स्टोरी क्लियर करना इंपॉर्टेंट है। तो आज जितने भी कॉन्सेप्ट डिस्कस किए बहुत बेसिक कॉन्सेप्ट्स थे, ठीक है। आई होप आपको अच्छे से आज के कॉन्सेप्ट सारे क्लियर हैं, क्रिस्टल क्लियर है। फिर भी कोई डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिख दीजिएगा, ठीक है। चलिए तो जल्दी मिलते हैं ब्रेक के बाद बाकी के कॉन्सेप्ट डिस्कस करने के लिए। तब तक के लिए गुड बाय।